हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda for Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की संशोधित मेरिट लिस्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की संशोधित मेरिट लिस्ट को लेकर एक बड़ी और लेटेस्ट जानकारी सामने निकल कर आ रही है और उसको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में हम बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी Online Adda for Study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। सीधे शुरुआत करते हैं मुद्दे की, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर संशोधित मेरिट लिस्ट के बारे में बहुत सारी चीज़ें सामने निकल कर आ रही हैं। सात हज़ार पदों पर, यानी कि टोटल सात हज़ार पदों पर फाइनल कट ऑफ को लेकर ही बात करेंगे, किसके खाते में कितनी कितनी सीटें देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पर आप जानते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर कई ऐसे विवाद हैं जो कि अभी भी अनसुलझे हैं। चाहे अगर बात की जाए सात हज़ार पदों में ओबीसी अभ्यर्थियों के आरक्षण घोटाले को लेकर, एससी अभ्यर्थियों के आरक्षण घोटाले को लेकर, या बात करें पीएच कैटेगरी को लेकर, क्योंकि आपको पता होगा कि जब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर मामला हाईकोर्ट में था तो वहां पे चार अलग-अलग याचिकाएं दाखिल की गई थी। चार याचिकाओं में सबसे पहला सवाल तो ये था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ओबीसी एससी सीटों पर घोटाला हुआ है, ठीक है। दूसरा सवाल ये था कि जो पीएच कैटेगरी को चार परसेंट आरक्षण दिया जाता है उसके बदले में सिर्फ एक परसेंट आरक्षण ही दिया गया है, यानी कि एक परसेंट सीटें उनहत्तर हज़ार की जो पीएच कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं उनके साथ भी घोटाला हुआ है। इसके अलावा एक जनरल वर्ग के अभ्यर्थी थे, एक बीएड को लेकर थे, तो चार में से अलग-अलग जो मांगे थी उसमें से एक मांग ये सबसे बड़ी भी थी जो एक परसेंट आरक्षण घोटाले को लेकर थी। अब आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जो आप सभी का नियम बनाया गया था चार परसेंट घोटाले को लेकर, वो यहाँ पे उनहत्तर हज़ार से पहले आ गया था, लेकिन सरकार ने उसमें इम्प्लीमेंट नहीं किया था। अब मुद्दे की बात यह है कि उनहत्तर हज़ार में टोटल कितनी सीटों का घोटाला हुआ है। और आपने देखा होगा मैंने एक वीडियो आप सभी के लिए बनाया था कट ऑफ को लेकर, उसमें आप सभी के कट ऑफ के बारे में जानकारी भी दी थी। लेकिन अब अगर बात की जाए सात हज़ार सीटों पर टोटल फाइनल कट ऑफ के बारे में, तो बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर। आप सभी के लिए किस किस के खाते में कितनी कितनी सीटें जा रही हैं, फिर मैं आपको कट ऑफ भी दिखाऊंगा ओबीसी, एससी की, एसटी की, या इसके अलावा और भी तमाम कैटेगरी जो संबंधित हैं और कितने गुणांक आप सभी के होने चाहिए जिसके आधार पर आपको यहाँ पर नौकरी आसानी से मिल जाएगी। चलिए थोड़ी सी बात कर लेते हैं बेसिक नॉलेज पर उनहत्तर हज़ार को लेकर। वैसे तो आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर देने की वजह से सरकार ने कहा था कि हम नई चयन सूची और मेरिट लिस्ट पर लगातार काम कर रहे हैं और बहुत जल्द इस मामले पे अपनी जो फाइनल प्रतिक्रिया है वो जारी कर देंगे। लेकिन यहाँ पे एक सवाल बॉर्डर लाइन को लेकर भी था, क्योंकि आप जानते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जो उत्तर कुंजी के अंदर अभ्यर्थी रह गए थे या उत्तर कुंजी का ऑर्डर जो सुप्रीम कोर्ट का बाद में आया था, उसमें बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके नंबर बाद में इंक्रीज हो गए थे। तो इन अभ्यर्थियों के इंक्रीज नंबर की वजह से इनको लेकर क्या अपडेट है उस पर भी थोड़ी सी बात कर लेंगे, ठीक है। अब देखो उनहत्तर हज़ार में सरकार के माध्यम से नई चयन सूची बनाई जा रही है, ठीक है ना। पहले जो उन्होंने कहीं ना कहीं चयन सूची को लेकर सड़सठ हज़ार आठ सौ की सड़सठ में जारी की थी, उसमें ना तो ये सीटें शामिल की गई थी, ना ही बॉर्डर लाइन वाले अभ्यर्थी जिनके एक या दो नंबर जो बढ़े थे उत्तर कुंजी के अंदर, उनको शामिल किया गया था। लेकिन अब ऐसे में एक नई चीज़ आप सभी के सामने और निकल कर के आ गई है, वो ये है कि जो आप सभी की 6800 सीटों का घोटाला हुआ था, जिसको लेकर यहाँ पे अभ्यर्थियों के माध्यम से पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट को सौंपा गया था। वहाँ पे कुछ अभ्यर्थियों के माध्यम से बेसिक शिक्षा विभाग को एक प्रस्ताव भेजा गया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि 4000 जो याचिकाकर्ता हैं उनको भी यहाँ पे समायोजित कर दिया जाए। न्यूज़पेपर में तो ये लिखा हुआ था, न्यूज़पेपर की बात कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों ने कहा था कि सर न्यूज़पेपर में गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे जो मांग की गई है वो ये है कि घोटाले के साथ साथ 4000 याचियों को अलग से नौकरी दे दो। लेकिन न्यूज़पेपर में ऐसा नहीं लिखा था, न्यूज़पेपर में लिखा था कि सिर्फ 4000 को नौकरी दो और उनहत्तर हज़ार का मामला ख़त्म कर दो। यानी कि एक तरीके का मैंने आपको बताया था समझौता प्रस्ताव भेजा गया था। अब वो समझौता सरकार मानेगी कि नहीं मानेगी वो सरकार के विवेक पर डिपेंड करता है। अब जब मैंने कट ऑफ बनाई थी तो बहुत सारे अभ्यर्थियों ने कहा था कि सर आप एक सीट पे कट ऑफ बना सकते हो, वो सबसे बेहतरीन कट ऑफ है सात हज़ार सीटों के लिए, क्योंकि छः हज़ार आठ सौ का घोटाला तो सरकार ने पहले ही स्वीकार किया था। अब छः हज़ार आठ सौ से सीटें तो सरकार कम करने से रही है ना, क्योंकि सरकार ने जो घोटाला माना था छः हज़ार आठ सौ का, उसमें कम तो नहीं करेंगे, है ना, बढ़ा सकते हैं, है ना। इसीलिए इस कट ऑफ में हम बात करें सात हज़ार सीटों के लिए टोटल कट ऑफ के बारे में, फिर मैं आपको बताऊंगा किसके खाते में कितनी सीटें जाने वाली हैं। लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक जानकारी पर बात कर लेते हैं, क्योंकि हमेशा आपको ये जानकारी होनी चाहिए। जब भी कोई आपको कट ऑफ बताए तो इस पर आपको जानकारी हंड्रेड परसेंट हो जानी चाहिए कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती जब आपकी निकाली गई थी तो टोटल पद आप सभी के लिए इतने थे। अनारक्षित यानी कि जिस पर ओबीसी एससी के अभ्यर्थियों ने दावा किया है कि उनको ये सीटें मिलनी चाहिए, तो टोटल चौंतीस हज़ार पाँच सौ नवासी के समथिंग ये सीटें हैं जिन पे आप सभी के लिए यहाँ पे जो कट ऑफ है वो बनाई गई थी, जिसमें ओबीसी अभ्यर्थियों का इतना चयन हुआ था, एससी का इतना और यहाँ पे अनुसूचित जनजाति का इतना हुआ था, ठीक है ना। सीटों के हिसाब से ये सीटें हैं, चयन इतने पदों पे हुआ है जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है ना। ये मैंने आपको बता दी है, ज़्यादा समझाने की आपको मुझे नहीं लगता कि आवश्यकता पड़ेगी, मेन मेन चीज़ मैंने आपको बता दी थी। टोटल उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कितने अभ्यर्थी पंजीकृत हुए थे ये डाटा मैंने आप सभी को पिछले वीडियो में दिखा दिया था। एक बार निगाह कर लो कितने कितने अभ्यर्थी थे, कितने ने आवेदन किया था और बीटीसी डीएलएड में कितने अभ्यर्थी यहाँ पर सम्मिलित हुए थे, ठीक है ना। तो ये आप सभी का सिनारियो था। लास्ट कट ऑफ कितनी गई थी, लास्ट कट ऑफ आपको देखने के लिए मिली थी sixty 1.11 के समथिंग और 66.73 और एससी की जो कट ऑफ थी वो इतनी गई थी 61.01 और एसटी अभ्यर्थी तो जिनको नौकरी मिली थी वो पास थे तो बिल्कुल खास थे, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात ही नहीं थी, ठीक है ना। अब आ जाते हैं आपके मुद्दे पर कि टोटल कितने किसके खाते में कितनी सीटें जाने वाली हैं। हमारा जो टोटल है वो सात हज़ार का है। कितने का है? सात हज़ार का, ठीक है ना। इसको यहाँ लिख लेते हैं रफली। मैं माउस से लिखता हूँ तो राइटिंग थोड़ी गंदी आती है, वैसे भी गंदी है लेकिन चलो कोई बात नहीं, मुद्दे पे आ जाते हैं। देखो, जो सात हज़ार सीटों पर घोटाले की बात स्वीकार की है वो पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट को माना है। पिछड़ा वर्ग आयोग ने माना था कि लगभग छः हज़ार आठ सौ का घोटाला हुआ है। अभी मैंने जब पिछला कट ऑफ का वीडियो बनाया था तो उसमें एक दिक्कत ये थी कि बहुत सारे अभ्यर्थी ने कहा कि सर आप एक सीट को मान लो और उसके आधार पर हमें कट ऑफ बताओ। अब एक सीट को मानना बेहद मुश्किल है, लेकिन मैं फिर भी पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट को मान करके आपको कट ऑफ बता रहा हूँ। पिछले वीडियो में तकरीबन 5000 सीटों पर मैंने आपको कट ऑफ के बारे में जानकारी दी थी, दी थी ना, ठीक है। अब इस बार 7000 के बारे में बात करने वाले हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ तो आप सभी के लिए पूरे तरीके से कंफर्म है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर एक घोटाला जो हुआ है उसका कहीं ना कहीं पर्दाफाश तो होगा। अब चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में ऑर्डर आने के बाद हो या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद, लेकिन होगा अवश्य। अब यहाँ टोटल अगर बात की जाए सात हज़ार में किसको कितनी सीटें मिलेगी, तो जनरल अभ्यर्थियों को क्या कोई सीट मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी ने मुझसे पूछा था। अब दिक्कत ये थी कि यहाँ पे जनरल अभ्यर्थियों की बात इसलिए की जा रही है कि मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में एक पॉइंट दिखाया था, ये बॉर्डर लाइन वाले अभ्यर्थियों को लेकर। अब बॉर्डर लाइन वाले अभ्यर्थी कितने, 89 पे भी हैं, 88 पे भी हैं, यानी कि ओबीसी भी हैं, तो कुछ सामान्य वर्ग के भी हैं। अब ध्यान रखिए कि वैसे तो ये टेक्निकली शायद पॉसिबल ना हो पाए, लेकिन फिर भी हर संभावनाओं पर बात करना, कट ऑफ बनाना होता है। अब मान लो कि कोई जनरल का अभ्यर्थी है, कोई जनरल का अभ्यर्थी है और अगर उसके 97 जोड़े जाने से, 97 हो जाने की वजह से उसको अगर उसका अकेडमिक 28 या इससे प्लस में जा रहा है तो निश्चित तौर पे वो कहीं ना कहीं इसके अंदर कह सकते हैं कि कंपटीशन में आ जाएंगे। कंपटीशन में आ जाने से क्या होगा कि यहाँ पे जो आप सभी का कट ऑफ का नंबर है वो बढ़ जाएगा। बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ेगा? क्योंकि वो जो अभ्यर्थी आएगा वो ऑलमोस्ट आप सभी के सामने 58.2% के समथिंग हो जाएगा, है ना। सतानवे परसेंट की अगर बात करें तो सतानवे नंबर पे अब अगर आप 60% जोड़ते हैं तो उसका काफ़ी हद तक जो नंबर है बढ़ जाएगा। इसी वजह से तो ऐसे अभ्यर्थियों को हो सकता है कि चयनित किया जाए, लेकिन वो उत्तर कुंजी के बेस पे किया जा सकता है, उत्तर कुंजी के बेस पर, ठीक है ना। अभी उत्तर कुंजी का मामला आप जानते हैं कि एक नंबर जिनको कॉमन मिला है उसको लेकर बात की जा रही है, तो यहाँ पे इसमें इनको सीटें मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी अभी ये कहना संभव नहीं है, लेकिन यस एक नंबर अगर कॉमन वाले अभ्यर्थियों को नौकरी दी जाती है तो हो सकता है कि उनकी एकेडमिक ज़्यादा हो और ज़्यादा होने की वजह से इनका भी जो सिलेक्शन है वो हो जाए। तो वो चीज़ डिपेंड करेगी आप सभी की एकेडमिक और उसको लेकर। तो जनरल को सीटें बस इसी तरीके से मिल सकती हैं। बाकी अगर बात की जाए किसी और कैंडिडेट को सीट मिलेगी कि नहीं, तो उसका जवाब है नहीं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ उन्हीं अभ्यर्थियों के चांसेस हैं जिनको एक नंबर कॉमन की वजह से नौकरी दी जा सकती है। अब बात यहाँ पे एक नंबर की हुई है तो इसमें ओबीसी वाले अभ्यर्थी भी होंगे, एससी वाले अभ्यर्थी भी होंगे, है ना। तो एससी ओबीसी वाले अभ्यर्थियों को भी सम्मिलित किया जाएगा। अब सवाल ये था कि आ, मैंने आपको बताया भी था कि जो एक नंबर कॉमन वाले अभ्यर्थी हैं, यहाँ पे जो आदेश दिया गया था वो सिर्फ याचियों के लिए था शायद, है ना, सबके लिए तो नहीं आया था। अब जितने याची हैं उनको नौकरी दी जा सकती है, है ना। अब इसको लेकर सरकार ने कहा तो है कि वो चाहते हैं कि सभी विवादों को ख़त्म कर दिया जाए, लेकिन ये विवाद ख़त्म वो करेंगे कि नहीं करेंगे ये अभी देखना महत्वपूर्ण होगा। अब यहाँ पे एक चीज़ आप सभी के सामने क्लियर है कि ज़्यादातर जो सीटें आपको मिलने जा रही हैं वो इसी वर्ग के अभ्यर्थियों को मिलेंगी, लेकिन इसमें एक पीएच कैटेगरी के अभ्यर्थी भी होंगे, पीएच कैटेगरी के अभ्यर्थी, क्योंकि इन्होंने कहा है कि एक परसेंट आरक्षण नहीं मिला है। और जो मुझे जानकारी मिली थी कि जो 6800 की चयन सूची आई थी उसमें भी आपने देखा होगा कि बहुत सारे अभ्यर्थी सामान्य वर्ग के थे। वो सामान्य वर्ग के क्यों थे? क्योंकि उसमें कुछ पीएच कैटेगरी के अभ्यर्थी थे। तो लगभग अगर बात करें तो 690 के समथिंग सीटें तो यहाँ पे इन अभ्यर्थियों को मिलेंगी ही मिलेंगी उनहत्तर हज़ार के, चाहे किसका भी घोटाला हो, सात हज़ार का घोटाला हो या घोटाला 6800 का हो, तो लगभग 690 सीटें यहाँ पे मिलने जा रही हैं किसको? पीएच कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए। अब पीएच कैटेगरी की सीटें फाइनल हो गई हैं कि अगर 690 पीएच कैटेगरी को मिलती हैं, 690 सीटें पीएच कैटेगरी को मिलती हैं, तो इनके लिए सेफ गुणांक क्या रह सकता है? तो इनके लिए अगर बात की जाए सेफ गुणांक के बारे में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर, तो ऑलमोस्ट जितने अभ्यर्थी पीएच कैटेगरी को लेकर इसमें आवेदन किए हैं उनको यहाँ पे आसानी से इसके अंदर नौकरी मिल जाएगी। अगर वो ओबीसी एससी के होंगे तो बात अलग है, अदरवाइज मैं जो बात कर रहा था कि इनका चयन होगा कि नहीं, तो इन अभ्यर्थियों के लिए ज़्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर ये अभ्यर्थी 60 क्रॉस करते हैं, ठीक है ना, अपनी कैटेगरी के अनुसार, तो पीएच को नौकरी यहाँ पे आसानी से मिल जाएगी, क्योंकि अभी इनको 690 के समथिंग सीटें मिलने जा रही हैं, ठीक है ना। तो ये सीधा का सीधा सिनारी होगा पीएच के लिए। अब मैंने पीएच को इसलिए क्लियर कर दिया जिससे कि बाद में कंफ्यूजन ना रहे। अब यहाँ पे 7000 में से अगर 690 सीटें निकाल दें तो लगभग 6000 सीटें बचती हैं। वैसे तो चलो तिरसठ सौ बचती हैं, है ना, लेकिन चलो मान ही लो तिरसठ सौ, क्योंकि अभ्यर्थी कहेंगे सर ये क्या कर रहे हो, तिरसठ सौ सीटें बचती हैं। अब ये तिरसठ सौ सीटें डिवाइड होंगी किसमें, ओबीसी और एससी के अंदर। अब आपने देखा है कि ओबीसी अभ्यर्थियों को लेकर यहाँ पे ऑलमोस्ट ज़्यादातर जो घोटाला हुआ है वो ओबीसी का हुआ है।
एससी में आपने देखा होगा कि लगभग जो एसटी की सीटें बची थी 1100 के समथिंग, वो यहाँ पे किसको दे दी गई हैं, वो आपकी दे दी गई हैं एससी अभ्यर्थियों को। जिनको नहीं पता वो यहाँ पे देख लें, ये आप सभी के सामने लिखा हुआ है। अनुसूचित जनजाति की टोटल सीटें तेरह सौ चौवन सीटें थी, जिसमें से 211 सीटें दी गई थी किसको, एसटी वाले अभ्यर्थियों को। बाकी जो 1100 सीटें खाली रही थी, 1100 के समथिंग जो सीटें खाली रह गई थी वो किसको दे दी गई थी, वो एससी अभ्यर्थियों को दे दी गई थी। यानी कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि ग्यारह सौ चौंसठ अनुसूचित जनजाति के रिक्त पदों पर अनुसूचित जाति के द्वारा भरा गया है, यानी कि एसटी की खाली सीटों को एससी के माध्यम से भर दिया गया है। तो यहाँ पर इनके लिए कट ऑफ और ज़्यादा कम रह गया। अब पिछला जो कट ऑफ इनका गया था कितना था वो यहाँ पे देखो, पिछला कट ऑफ गया था इकसठ पॉइंट जीरो वन वन, है ना। ये कट ऑफ कब गया था, ये फाइनल कट ऑफ यहाँ पे देखने के लिए मिला था सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ की चयन सूची को लेकर, ठीक है। अब यहाँ पे 1100 के समथिंग सीटें और दे दी गई थी, तो ये जो ग्यारह सौ चौंसठ सीटें आपको देखने के लिए मिली उससे इनका कट ऑफ और ज़्यादा डाउन हुआ, हुआ कि नहीं। अब इसके बाद में जब इनको यहाँ पे सीटें मिलती हैं, फॉर एग्जाम्पल के तौर पे पिछड़ा वर्ग आयोग ने कितना माना है कितना नहीं, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि इसमें लगभग लगभग इनके लिए 1500 सीटें और मिल सकती हैं, 1500 के समथिंग सीटें और मिल सकती हैं। तो जो 1500 सीटें होंगी अगर इनको मिल जाती हैं, या 1500 से 2000 सीटें इनको मिल जाती हैं, ठीक है ना, तो इन अभ्यर्थियों के ऑलमोस्ट सभी अभ्यर्थियों के सिलेक्शन होने के चांसेस बन जाएंगे। हालांकि यहाँ पे बड़ी संख्या में आवेदन इन्होंने किया है, यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके लिए जो आवेदन करने वाले अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे बड़ी संख्या में थे, लेकिन बावजूद इसके इनके सिलेक्शन के जो चांसेस है वो काफ़ी हाई हैं। फिर भी मैं एक कट ऑफ यहाँ पे बता देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी मुझसे कहेंगे कट ऑफ बता दीजिए, तो लगभग साठ पॉइंट फाइव जीरो के समथिंग एससी के लिए एक सेफ कट ऑफ होगा। यानी कि अगर आपका इतना बन रहा है तो एससी वाले अभ्यर्थी इस पर आसानी से नौकरी पा जाएंगे। अब मैंने वैसे तो कहा है कि ऑलमोस्ट नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी जो आज भी उनहत्तर हज़ार के लिए इंतज़ार कर रहे हैं और बहुत सारे अभ्यर्थी जो उनहत्तर हज़ार को छोड़ चुके हैं, वो किसी न किसी में लग चुके हैं, तो वो नहीं चाहेंगे कि इसमें वापस आना। लेकिन अगर यहाँ पे सीटें बढ़ेंगी तो कट ऑफ घटेगा, ठीक है ना। अभी हमने लगभग टू के सीटें मानी है, टू के सीटों पे हम इतना कह सकते हैं, लेकिन अगर सीटें इसमें और प्लस होती हैं, क्योंकि घोटाला अभी हमने सात हज़ार माना है, हो सकता है कि सात हज़ार से ज़्यादा का घोटाला हुआ हो, वो बाद में डिसाइड होगा। लेकिन यस, जितनी सीटें बढ़ेंगी उतना ये कट ऑफ कम हो जाएगा और ऑलमोस्ट सभी ऐसी अभ्यर्थियों को नौकरी मिल जाएगी। हालांकि इन्होंने कहा है कि इनको सिर्फ सोलह परसेंट आरक्षण मिला है, है ना। अगर इस नज़रिए से देखा जाए तो पाँच परसेंट आरक्षण अभी और बनता है, और पाँच परसेंट आरक्षण का मतलब आप समझते हो, पाँच को मल्टीप्लाई कर दो, लगभग छः सौ से कर दें सीधे तौर पे, तो यहाँ पे आप सभी के सामने जो डाटा निकल करके आएगा वो तीन हज़ार के समथिंग हो जाएगा। हालांकि इससे ज़्यादा का है, लेकिन फिर भी मान करके चलें कि तीन हज़ार सीटें इनकी कही जा रही हैं, और अगर इनको तीन हज़ार सीटें पूरी दे दी जाएँ तो फिर साठ पार करने वाले अभ्यर्थी हंड्रेड परसेंट नौकरी पा जाएंगे। ठीक है, कंफर्म है, ये एससी को लेकर है। अब बात कर लेते हैं ओबीसी के बारे में। ओबीसी अभ्यर्थियों ने दावा किया था कि उनको सत्ताईस परसेंट आरक्षण मिलता है, जो कि सही भी है, लेकिन इसमें उनको सिर्फ चार परसेंट आरक्षण दिया गया है। अगर हम चार परसेंट आरक्षण को इसमें से निकाल दें तो लगभग तेईस बनता है, और तेईस को मल्टीप्लाई आप सीधे तौर पे यहाँ पे छः सौ से ही कर लोगे तो भी आपके सामने जो आंकड़ा है वो निकल करके आ जाएगा। अब तेईस को मल्टीप्लाई की बात की जा रही है तो मल्टीप्लाई सिक्स हंड्रेड अगर हम करें तो लगभग तेरह सौ अस्सी बनता है, यानी कि तेरह सौ अस्सी सीटें इन अभ्यर्थियों को मिलनी चाहिए। इसको थोड़ा डिलीट कर दूं, ज़्यादा हो जाएगा। हाँ, तो यहाँ पे कितनी तेईस सौ अस्सी सीटें इनका, आठ सौ सीटें माफ़ कीजिए, तेरह हज़ार आठ सौ ही बनेगा ना, मल्टीप्लाई करके देख लिया ना आपने, मैंने अंदाजे से बताया है, मल्टीप्लाई बाई तेईस परसेंट, तेरह हज़ार आठ सौ, ठीक है, तेईस सौ अस्सी नहीं, गलती से बोल रहा था मैं, तेरह हज़ार आठ सौ के समथिंग जो सीटें वो बनेंगी। और अगर ये सीटें इतनी मिल जाती हैं तो आप जानते हैं बड़ी संख्या में इनका चयन हो जाएगा, लेकिन चूंकि अभी इस पर कुछ कह पाना संभव नहीं है क्योंकि हमारे पास कोई आंकड़ा मौजूद नहीं है, सरकार ने ऐसा माना भी नहीं है कि इतना घोटाला हुआ है, सरकार ने सिर्फ छः हज़ार आठ सौ का घोटाला माना था। अब हम छः हज़ार आठ सौ पर ही कट ऑफ की बात करेंगे, ये तो बस मुझे आपको समझाना था। अब बात अगर 6800 की की जा रही थी तो हमने उसमें लगभग आपके लिए बताया था कि 6800 में से 1000 सीटें तो पीएच को दे दी थी, 690 सीटें पीएच को दे दी थी, बाकी की बची लगभग मान लीजिए कि पीएच और इनको मिला करके, पीएच और इनको मिला करके 2500 सीटों के समथिंग हमने किसको दे दिए, इनको दे दिए एससी वाले अभ्यर्थियों को और पीएच को 2500 सीटें। अब बची 7000 में से लगभग आप सभी के सामने जो सात हज़ार सीटें यहाँ निकल कर के आई थी उसमें से आप माइनस कर दो सीधे तौर पे 2500, तो 4500 सीटें रह गई। अब जो 4500 सीटें आपके लिए रह जाती हैं वो हम ओबीसी वाले अभ्यर्थियों को लेकर बात कर लेते हैं। अब मैंने जब पिछली बार कट ऑफ आपको बताया था, है ना, आपको जब पिछली बार कट ऑफ बताया था तो उसमें कहा था कि अगर 5000 सीटें ओबीसी को मिल जाती हैं, केवल 5000 सीटें, तो आपका जो कट ऑफ है वो एक नंबर तक कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? उसकी वजह थी, उसकी वजह ये थी कि जो ज़्यादातर उनहत्तर हज़ार में कंपटीशन है वो पैंसठ साठ से लेकर के पैंसठ के बीच में निकल कर के आता है, ठीक है ना, साठ से लेकर के पैंसठ के बीच में निकल कर के आता है। आपका कट ऑफ ही 66.73 के समथिंग गया था।
जब हम इससे थोड़ा सा और नीचे आएंगे, इससे थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो आपकी कट ऑफ और ज़्यादा कम हो जाएगी। अब बहुत सारे अभ्यर्थी ये भी कह रहे थे कि सर कट ऑफ ओबीसी के लिए तो साठ है, तो साठ पे नौकरी मिलनी चाहिए। दोस्तों ऐसा नहीं होता है। बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो ओबीसी की कट ऑफ से ज़्यादा नंबर लेकर के आए हैं, है ना। अब उनको क्या, क्या किया जाएगा कि साठ नंबर से जो ज़्यादा लेकर के आए हैं उसमें जो हाई मेरिटोरियस होगा उसी का तो चयन होगा। अब हाई मेरिटोरियस वाले अभ्यर्थी कौन से हैं, जिनका पैंसठ बन रहा है, सिक्सटी फाइव पॉइंट कुछ बन रहा है, सिक्सटी सिक्स बन रहा है, तो उनके लिए यहाँ पे कट ऑफ काफ़ी कम हो जाएगा। तो जहाँ तक मुझे लगता है अगर आपकी मेरिट बनाई जाती है, अगर आपकी मेरिट सात हज़ार सीटों पे बनाई जाती है जो हमने पहले ही क्लियर कर रखा है, तो ओबीसी वाले अभ्यर्थियों का जो चयन है जहाँ तक मुझे लगता है वो इतने नंबरों पे हो जाना चाहिए, पैंसठ दशमलव पैंसठ दशमलव एट जीरो के समथिंग। अगर आपको पाँच हज़ार सीटों के समथिंग मिलती हैं तो, क्योंकि अभी जो कंपटीशन है वो पैंसठ से नीचे वालों के लिए ज़्यादा है, साठ से लेकर के पैंसठ के बीच में ओबीसी के बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी हैं, लेकिन पैंसठ प्लस वाले अभ्यर्थियों की संख्या बहुत कम है। आपने देखा होगा कि जो ओबीसी वाले अभ्यर्थियों को अगर यहाँ पे आरक्षण का लाभ में ये कट ऑफ लगाया जाता कि ओबीसी के लिए भी जो कट ऑफ होगा वो पैंसठ होगा, है ना, साठ पैंसठ लगाया गया था ना, अगर पैंसठ लगाया जाता तो बड़ी संख्या में उनहत्तर हज़ार के अंदर जो ओबीसी की कहीं ना कहीं सीटें हैं, है ना, वो भर नहीं पाती, क्योंकि बड़ी संख्या में जो चयन चयनित अभ्यर्थी हैं वो यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिले वो साठ से पैंसठ के बीच में है और पैंसठ प्लस वाले अभ्यर्थियों की संख्या अभी भी कम है। तो उसके आधार पर लगभग आप सभी के लिए जो कट ऑफ है वो इतना जाएगा, और यही मैंने आप सभी को लास्ट वीडियो में ऑलमोस्ट क्लियर भी किया था। अब अगर घोटाला बढ़ेगा, मान लो कि यहाँ पे जो घोटाला निकल कर के आता है वो आप सभी के लिए ऑलमोस्ट मान करके चलिए कि आठ हज़ार सीटें, नौ हज़ार सीटें या दस हज़ार सीटें या ग्यारह हज़ार सीटें, तो उसके आधार पे यहाँ पे कट ऑफ चेंज होगी। जिस दिन आप सभी के लिए टोटल घोटाले की सीटें घोषित की जाएंगी उस दिन मैं आप सभी के लिए एक अलग से फ्रेश कट ऑफ का वीडियो इस मुद्दे पे आपको दूंगा। लेकिन क्योंकि अभी हमारे पास सीटों की संख्या नहीं होती है तो ज़्यादा कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हो पाती हैं, लेकिन यस मैंने आप सभी के लिए कट ऑफ ऑलमोस्ट क्लियर कर दिया है। एससी के लिए sixty point five zero hundred percent safe है, ओबीसी के लिए sixty five point eight zero hundred percent safe है, पीएच कैटेगरी को छह सौ नब्बे सीटें और मिलेंगी, तो जो साठ प्लस है उनको नौकरी मिल जाएगी। अगर कोई फ्रीडम फाइटर के आरक्षण घोटाला हुआ है तो उनको भी यहाँ पे नौकरी आसानी से मिल जाएगी, उनको दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये थी दोस्तों कट ऑफ को लेकर एक नई और सात हज़ार सीटों पर विश्लेषण जो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण था। I hope कि आप सभी को सारी चीज़ें क्लियर होगी होंगी। अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ लेना, अपने नंबर कमेंट करके बता देना। Thank you for watching this video.